हेलो फ्रेंड्स वेरी गुड आफ्टेनून कैसे हैं आप सब होप आप सब अच्छी होंगे जैसा कि आपको पता ही हमारा बिजनस कम्यूनिकेशन चैप्टर 11 कर नेक्स टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं जो कि क्या है हमारा एसेंशियल्स ओफ इफेक्टिव बिजनस लेटर बिजनस लेटर के कुछ जरूरी पार्ट्स होते हैं एलेमेंट्स होते हैं वो सब क्या होते हैं पहला होता है फिजिकल अपियरेंस दूसरा होता है सब्जेक्ट मैटर ओफ लेटर फिजिकल अपियरेंस में क्या क्या चीज़े आती हैं देख लेते हैं इस्टेशनरी ठीक है किस तरीके का stationary हम use कर रहे है color of the paper कि paper का color हम क्या use कर रहे है size of the paper कौन से size की paper use कर रहे है typing of the letter हम किस तरीके से letter type कर रहे है hand written है typewriter यूज क्या है computer यूज क्या है typing machine यूज क्या यूज क्या है type of the letter में आता है designing, क्या design हम यूज़ कर रहे हैं, कितनी margin छोड़ रहे हैं, कैसा paragraph यूज़ कर रहे हैं, purity, underlining, ठीक है, envelope हम कैसा यूज़ कर रहे है, folding and putting the letter in the envelope, हम किस तरीके से fold करके envelope में वो paper रख रहे है, stamp fixing, उस पे stamp है या नहीं है, हम देख लेते हैं, subject matter में क्या क्या चीज़ आती है, वो complete है कि नहीं है, उसमें politeness दिख रही है या नहीं है, clean है या नहीं है, clarity उसमें अच्छे से है या नहीं है, brief मतलब छोटा है कि नहीं है, effective है कि नहीं है, simple है कि नहीं है, tactfulness मतलब कि क्लेवरिटी उसमें स्मार्टनेस दिख रही हैं कि नहीं दिख रही है Uniformityositym और हमें गभी you must abilities of year on Minsk Smith यूटिलिटी स्कीम्स जो है वो सब हमने डाली है या नहीं डाली है और फैसिनेटिंग उसको अच्छे से फैसिनेट किया है नहीं किया होप आपको वीडियो समझ में आई होगी अगर फिर भी कहीं भी कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अगर आपको नोट चाहिए तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करिए थैंक यू सो मच